नमस्कार दोस्तो तूलीद व्लॉगे में आप सबका फिर से स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ कि क्या आप श्रीकृष्ण के बगत है क्या आप श्रीकृष्ण के मंद्रों का जाब करते है और उसका रजल कियाता है वो सारी ची है तो लाइक श्रीकृष्ण करना बिल्कुल भी मत भूले आगे बढ़ते हैं दोस्तो भगवान श्रीकृष्ण योहीं किसी को अपना फेबरेट बच्चा नहीं बना लेते हैं सबसे पहली चीज याद रखिए कि कुछ परिशानिया अगर आती है आपके जीवत में जब आ अला कारण अगर आपको बहुत जादा गुस्सा आ रहा है तनाव हो रहा है आपके जीवन में कुछ ठीक नहीं चल रहा है तो फिर आप समझ लेजिए यह परिख्षा नंबर वन है अगर दूसरा कार आप फाइनांशियल क्राइस से जूज रहे हैं आफ्टर चांटिंग द थी स्री परिक्षा चौती घर में अस समय अचानक से परिशानी आ गई अचानक से आपको लगा कि मेरे साथ सब कुछ गलत होने लगया कोई भी ठीक से मेरे साथ कुछ भी नहीं हो रहा है मेरे साथ सारी चीज़े बिगड़ रही है तो यह थी नंबर चौती परिक्षा श्र श्रीकृष्ण की पूजा करते हैं, वो हमेशा दुखी रहते हैं, तो चलिए मैं आज इसके सच्चा ही आप लगों को बता देचे, श्रीकृष्ण की पूजा करने का अर्थ है, आपको सरेंडर करना होगा, आपको कुछ चीजे सीखनी होगी, सैयम, सबसे बड़ा जो सीख स् ट्विस्ट, अगर आपके जीवन में धैर्य, सैयम नहीं है, तो आपके जीवन में कोई भी चीज पर्मनिन्ट नहीं होगी, वो सिर्फ चण के लिए आपके पास आईगी, लेकिन वही पर अगर आपको धैर्य है, सैयम है, तो आपको श्रीकृष्ण हर तरफ से बलवान भी बनाते हैं और आपको बहुत स्यादा जागरू भी बना देते हैं दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखना चाहिए कि अकसर हम लोग बदले की भावना लेकर आते हैं जब आप क्लीम मंद्र करते हैं या फिर आप सीधे सीधे श्री कृष्ण के डिवोटी हैं तो आप बदले की भावना से दूर रहेंगे पूछे क्यों कि श्री कृष्ण आपकी भी मन की बात को पढ़ रहा है सुन रहा है और आपका जिसके साथ द्वन्द चल रहा है उसकी भी मन की बातों को सुन रहा है और समझ भी रहा है किसके साथ न्याय करना है किसके साथ अन्याय करना है वो भ प्रॉब्लम्स में सर्फ शांत होकर धैर्य होकर अपनी समस्याओं को सिर्फ देखे सोचे समझे और इससे बाहर निकलने का अगर समाधान डूनते हैं और सिर्फ एक स्माइल के साथ अगर आप निकलते हैं तो फिर आप देखिएगा श्रेकृष्ण जो भी आपके साथ अन्य क्योंकि आप अपनी बुथी तक ही करेंगे जितने आपका समझ है लिगन श्रीकृष्ण यह आपको वैसी वैसी सारी चीजों से बाहर निकालेंगे जो उनके सामर्थ में तो इसी लिए सारी चीजे बिलकुल छोड़ दीजी उनके शरण में और उनकी द्वारा आपको जो परिक्षा का सामना करना पड़ रहा है उस परिक्षा को हस्ते हुए निकालिये मालूम है कि परेशानी जब आती है तो बहुत ही जादा परेशान करनी के लिए तभी इसका नाम परेशानी है यह कभी भी सुख लेकर परेशानी नहीं आती है तो इसी लिए परेशानी को पर जब आप किसी के फेवरिट स्टूडेंट बिन जाते हैं तो वो समझ लीजे कि आपका बेडा पार लग जाता है क्योंकि उस वक्त आपके ऊपर एक ऐसे सिक्षप का हाथ होता है जो आपको बहुत कुछ सिखाना चाहता है और आपके जीवन में आपको एक स्ट्रॉंगस्ट बनाना चाहता है इसलिए अगर आप क्ली मंत्र का जाप करते हैं आप श्रीकृष्ण के डिवोटी है और आपको अपनी जीवन में बहुत सारे समस्यों से जूजना पढ़ रहा है तो बस हसकर इसे चुटकियों में गायब कीजे क्योंकि श्रीकृष्ण जब देखेंगे कि यह स्टूडेंट अच्छा है और मेरे हर प्रश्णों को यह सठीक तौट पर आंसर दे रहा है तो इसका मेरे पास होना बहुत जरूरी है यही एक ऐसा भक्त है जो मेरे साथ रहने के लायक है बहुत स्मूद नहीं थी लेकिन फिर भी उन्होंने हस कर टाला था क्यों क्यों कि उन्हें मालूंग था कि जहां अंधेरा है वहां सवेरा भी है तो इसी लिए आप अपने समस्याओं को समस्या ना समझे बलकि समझे एक परिक्षा है जब आप परिक्षा में उत्रेन हो जाते हैं पास कर जाते हैं तो आपको ही जादा खुशी मिलती है है ना इस समय आरी चीज़े चणिख भरी होगी पर्मनेंट नहीं होगी मेरी बातों को बहुत ध्यान से समझे का अगर अभी भी एक वीडियो से समझ में नहीं आई है तो इसे बार बार रिपीट करके देखिएगा ताकि मेरी कही करी जो यह गहरी बात है यह आपको समझ में आज़ नही होगा इस तरह के वीडियो मैं आप लोगों तक लाते रहूंगी आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नहीं टॉपिक के साथ तब तक के लिए आप सबको मेरा प्यार भड़ा नमस्कार